हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? होप सो अच्छे ही होगे। दोस्तों, आज का ये सेशन मैं क्लास नाइन्थ के लिए लेने जा रहा हूँ और हम इसमें देखेंगे टॉपिक Algebraic Identities के कुछ क्वेश्चंस। ऑलरेडी मैंने आपको आइडेंटिटीज बता दिया है, डिराइव करके भी बता दिया है। हम आज इस पर कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चंस देखेंगे और इस टॉपिक को आज खत्म करेंगे। तो चलिए अपने इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है 0.9x plus 0.7y और यहाँ पर दूसरा क्या लिखा हुआ है ब्रैकेट में 0.81x square minus 0.63 xy plus 0.49 y square. इन दोनों का हमें क्या निकालना है? प्रोडक्ट निकालना है। चलो ठीक है, मैंने आपको जितनी आइडेंटिटीज बताई है उसमें से यहाँ आप खुद सोचो कौन सी आइडेंटिटीज यूज होगा, है ना। सबसे पहले ध्यान किस पर जाना चाहिए? सबसे पहले ध्यान हमारा यहाँ वेरिएबल पर जाना चाहिए कि वेरिएबल क्या लिखा हुआ है। ये कोफिशिएंट हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले ध्यान दो हमारा यहाँ ये जो क्या लिखा हुआ वेरिएबल एक्स वाई, ध्यान दो। सबसे पहले ब्रैकेट में क्या लिखा है? एक्स प्लस वाई। अभी फिलहाल के लिए कोफिशिएंट को छोड़ते हैं, है ना, एक्स प्लस वाई, चलो ठीक बात है। दूसरे ब्रैकेट में क्या लिखा हुआ है? X square minus X Y plus Y square. अच्छा, अगर हम इन सभी कोफिशिएंट्स को छोड़ दें तो ये किसका फॉर्मूला मिल जाएगा हमें? अगर मैं इस x को a मान लूं और इस y को b मान लूं सपोज इस वक्त, तो क्या हो जाएगा? A plus b bracket a square minus a b plus b square. अरे ये किसका फॉर्मूला है? ये फॉर्मूला हो गया हमारा, किसका हो गया? A cube plus B cube का फॉर्मूला हो गया ना। A cube plus B cube का फॉर्मूला हो गया ये। यहां पर अगर हम रिप्लेस करें तो ए की जगह मैं क्या बोल रहा था, x है। अभी कोफिशिएंट्स की बात नहीं कर रहे, कोफिशिएंट को लेकर अभी हम देखेंगे, लेकिन अभी हम क्या कर रहे हैं, पहले ये देख रहे हैं कि कैसे एनालाइज करें कि आइडेंटिटी लगेगा कौन सा, है ना। चलो, तो ए की जगह मैं यहां पर x को रख रहा हूं, तो कितना हो जाएगा यहां पर x, b की जगह पर क्या है अपना y, ठीक है। चलो इतनी बात हो गई। अब वापस से दूसरी ब्रैकेट में एक्स स्क्वायर यानी ए स्क्वायर कितना हो गया यहाँ, x square minus X Y मतलब A B plus B square means Y का होल स्क्वायर। होप सो आपको इतनी बात अब तक समझ में आ गई होगी। अच्छा, यहां से ये आइडिया तो लग गया, अगर यहां कोफिशिएंट नहीं होता तो ये फॉर्मूला बैठ गया यहां पर। चलो ठीक बात है, लेकिन अब तो यहाँ कोफिशिएंट है, कोफिशिएंट को भी अपने को देखना है। तो चलो कोफिशिएंट को देखकर भी देखते हैं यहाँ पर कि क्या ये आइडेंटिटी जो हमने यहाँ सोचा है वो इस पर अप्लाई कर पाएंगे या नहीं। अच्छा चलो, सबसे पहले यहाँ 0.9 है, ध्यान से 0.9 है, यहाँ पर लिखा है 0.81। अभी इस डेसिमल को छोड़ो, सबसे पहले इस नंबर पर जाओ, 981 स्क्वायर, अच्छा 9 का स्क्वायर तो 81 होता है, चलो ये बात भी यहाँ सूट कर गया है ना, डेसिमल को भी देखेंगे अभी। अब जाओ 7 पर, 7 49 वाई का स्क्वायर है, मतलब 7 का स्क्वायर 49 होता है। अच्छा ये कॉन्सेप्ट भी यहाँ बैठ गया, चलो ठीक बात है। अब क्या है, अब है हमारा एक्स वाई, यानी 9 इंटू सेवन कितना, 63। अब बात आ रही है डेसिमल पर, डेसिमल पे बात आ रही है तो डेसिमल में कुछ भी नहीं करना है। ध्यान दो, यहाँ पर हमारा पॉइंट नाइन लिखा है, इससे हम क्या लिख सकते हैं, नाइन बाय टेन लिख सकते हैं क्या? नाइन बाय अगर टेन लिख देंगे हम तो क्या होगा, हमें इसका होल स्क्वायर करना है। अगर होल स्क्वायर करना है तो पॉइंट नाइन का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा, ध्यान दो, nine by ten into nine by ten, मतलब nine into nine how much, nine into nine हो जाएगा एट्टी वन, और टेन इंटू टेन कितना, हंड्रेड। अब खाली हमें पॉइंट बैठाना है, एट्टी वन लिख दिया, वंस टेंस हंड्रेड की जगह पॉइंट, मतलब भैया पॉइंट नाइन का whole square zero point eight one आ गया, एक्स का स्क्वायर भी मिल गया। 0.7 वापस से 0.49 हो जाएगा, as it is same process है। यहाँ से 0.9 और 0.7 को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये भी मिल जाएगा, मतलब सब कुछ हमारा सपोर्ट कर गया। यानी हमने जो सोचा a cube plus b cube का फॉर्मूला यहाँ पर क्या है, सूट कर गया। समझ में आ रही है बात? चलो अब क्या करेंगे, हम इसी फॉर्मूले को इस पूरे गिवन एक्सप्रेशन पर लगा देंगे। तो चलिए सॉल्व करके देखते हैं कैसे सॉल्व होगा। अब क्या है, हम इसको डिटेल में लिख लेते हैं और उसके बाद डायरेक्ट फॉर्मूला लगा देंगे, है ना। चलो यहाँ पर क्या लिखा है, zero point nine x plus zero point seven y, as it is उतार लेते हैं। कितना हो गया, zero point nine x plus zero point seven y. चलो इतना काम तो कर लिया। अब इस ब्रैकेट को खोलना है, है ना, मतलब खोलना इन द सेंस क्या है, हमको इसके टर्म में इसको एक्सप्रेस कर देना है। मतलब कैसे करेंगे, zero point eight one x square है तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं क्या, 0.9x का होल स्क्वायर लिख दिया, माइनस कितना है, 0.9 into zero point seven into x into y, इतना लिख दिया। चलो ये भी समझ में आ गई बात। उसके बाद क्या है, प्लस लिख दिया हमने क्या यहाँ, प्लस। अब ध्यान दो, ये लिखा है zero point four nine y square, तो इसको ऐसा लिख सकते हैं क्या, zero point seven into zero point seven y, है ना, इंटू वाई, ऐसा भी लिख सकते हैं ना, या फिर इसको आप पूरा कंप्लीट को ऐसा भी लिख सकते हो, 0.7 का होल स्क्वायर।
समझ में आ गई बात? इसी चीज को लिखने के लिए ऐसा भी खोल के लिख सकते हो, ऐसा भी लिख सकते हो, इसको भी ऐसा लिख सकते हो या फिर ऐसा शॉर्ट में लिखो, कोई दिक्कत नहीं है ना, सेम बात है। अब चलो, जब हमने इतना लिख लिया तो इसके बाद हमारा क्या है, डायरेक्ट फॉर्मूला पुट करना है। फॉर्मूला क्या होता है हमारा, फॉर्मूला है a cube plus b cube. A यहाँ हमारा क्या है, ए हमारा है 0.9x, बी क्या है हमारा, बी हमारा है 0.7y। तो डायरेक्ट फॉर्मूला पुट कर लेते हैं ना। फॉर्मूला क्या हो जाएगा, 0.9x का होल क्यूब। होप सो आप समझ रहे होगे बात, है ना। उसके बाद क्या हो जाएगा, उसके बाद हो जाएगा 0.7y का होल क्यूब। अब कुछ भी नहीं करना है, खाली इसका होल क्यूब करना है और इसका होल क्यूब करना है। अब इसके लिए मैं आपको बता दूं, स्क्वायर जो है आप कम से कम 20 तक याद कर लें, और क्यूब रूट जो है, क्यूब रूट बोल रहा हूं सॉरी, क्यूब जो है किसी नंबर का आप उसे 15 तक याद कर ले, तो आपका जो इस तरह का क्वेश्चन है आइडेंटिटीज का, तो आप कैलकुलेशन में कभी फंसेंगे नहीं। चलिए देखते हैं। अब देखो, अब डायरेक्टली 0.9x का होल क्यूब मत करना है ना, इसको पहले थोड़ा सिंपल बनाकर लिख लो और उसके बाद क्या करेंगे हम इसका होल क्यूब करेंगे। चलो इसको हम ऐसा लिख सकते हैं क्या, 0.9 को नाइन बाई टेन एक्स का होल क्यूब ऐसा लिख सकते हैं ना, और इसको कितना लिख सकते हैं, point seven by ten Y का होल क्यूब। अब समझो बात, 9 का क्यूब कितना होता है, 9 का क्यूब होता है 729, है ना। आप याद कर लेना, मैं डायरेक्टली लिख रहा हूं, है ना। 9 का क्यूब होता है 729। अच्छा ठीक बात है। उसके नीचे जो 10 भी है ना, 10 का भी क्यूब करना होगा तो 10 का क्यूब कितना हो जाएगा, 1000, यानी 10 तीन बार मल्टीप्लाई होगा तो 3 जीरो लग जाएगा। चलो हो गया। x का क्यूब करना है तो x का क्यूब कितना हो जाएगा, x cube, ठीक है। चलो देखा कितनी सिंपली हो गया ये सॉल्व, है ना। नहीं तो आप 0.9 का करते तो फिर आपको दिक्कत होती थोड़ा, है ना। चलो उसके बाद क्या करेंगे, 7 का क्यूब, 7 का क्यूब होता है 343, ठीक है। चलो 10 का वापस से क्यूब करना है, 10 का क्यूब हो जाएगा वापस से 1000, और यहां पर y का क्यूब मीन्स y का क्यूब। होप सो आपको इतनी बातें क्लियर होगी। अब कुछ भी नहीं करना है, नीचे क्या लिखा है 10 के मल्टीपल के टर्म में लिखना है, मतलब इसको हम डेसिमल में इजीली कन्वर्ट कर सकते हैं। तो कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, देखिए लिख दिया हमने सबसे पहले 729 एक्स क्यूब। एक्स क्यूब को छोड़ो, हमें नंबर से काम है, है ना, क्योंकि ये जो 1000 है जो डेसिमल कन्वर्ट करेगा वो नंबर को करेगा। चलो एक्स क्यूब को छोड़ो, यहां पर आओ, कितना है 1000, काउंट करो वंस टेंस हंड्रेड, यहां पर 1000 कन्वर्ट हो गया ये इजिली। वापस से एज इट इज इसके लिए भी करना है, लिख दिया हमने क्या फिर से 343 वाई क्यूब लिख दिया। अब क्या नीचे 1000 है, डेसिमल में कन्वर्ट करना है, वंस टेंस हंड्रेड, वापस से यहाँ 1000। अब देखो यहाँ पर एक्स क्यूब है, यहाँ पर वाई क्यूब है, ये दोनों अब क्या हुआ है ऐड नहीं हो सकते। मतलब हमारा जो गिवन क्वेश्चन था उसको हमने जब प्रोडक्ट किया identities की हेल्प से, तो हमारा क्या निकल कर आ गया, इतना निकल कर आ गया, और यही हमारा क्या है, रिक्वायर्ड रिजल्ट है। होप सो आपको ये क्वेश्चन अब क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे देखते हैं। अब हमारे पास जो अगला क्वेश्चन है वो है x plus y plus two z एक ब्रैकेट के अंदर, और दूसरे ब्रैकेट के अंदर क्या है, x square plus y square plus four z square minus x y minus two y z minus two z x. अच्छा, इसमें करना क्या है, इसमें वापस से इन दोनों का प्रोडक्ट निकालना है। अब समझो बात, अगर हम मैनुअली सॉल्व करें, एक एक करके सभी को मल्टीप्लाई करते रहें तो ये काफी लंबा हो जाएगा, है ना। हम क्या करेंगे, इसमें identities का यूज लगाएंगे। हम अगर जब पढ़े हैं तो उसको हमें अप्लाई करना आना चाहिए, है ना। चलिए हम अब इस क्वेश्चन पर आइडेंटिटी को अप्लाई कर कर देखते हैं। तो अब आइडेंटिटी को जब अप्लाई करेंगे तो सबसे पहले ये देखना होगा, एनालाइज करना होगा आखिर किस तरह का एक्सप्रेशन लिखा हुआ है और कौन सा आइडेंटिटी इसको सूट करेगा। चलिए ध्यान दीजिए, यहां पर लिखा है x plus y plus z। अच्छा, ऐसा कोई आइडेंटिटी पढ़ा है क्या जिसमें किसी एक ब्रैकेट में तीन नंबर लिखे हो? हाँ पढ़ा है ना। कौन सा आइडेंटिटी पढ़ा है? वो आइडेंटिटी है a cube plus b cube plus c cube minus three a b c. उसका फॉर्मूला क्या होता था? उसका फॉर्मूला होता था a plus b plus c, उसके बाद ए का होल स्क्वायर, बी का होल स्क्वायर, सी का whole square minus a b यहां पर माइनस बी सी यहां पर माइनस सी ए यहां पर। अब जरा ध्यान दो, हमारा जो आइडेंटिटी है वो बिल्कुल इस एक्सप्रेशन पर सूट कर जा रहा है। कैसे? अगर मैं इस x को a मान लूं, इस y को b मान लूं और इस c को, सॉरी, इस 2z को क्या मान लूं मैं, c मान लूं। अब ध्यान दो, यहां पर आइडेंटिटी में क्या था, a का स्क्वायर, हाँ x का स्क्वायर करो, x square हो गया, चलो ठीक। b यानी यहां पर b क्या है, y, यानी b का स्क्वायर कितना हो गया, y का होल स्क्वायर हो गया, चलो ये भी हो गया ठीक। प्लस c का होल स्क्वायर मतलब 2z का होल स्क्वायर, 2 का स्क्वायर 4, z का स्क्वायर z square, ये भी सूट कर गया। उसके बाद माइनस ए बी, ए कितना है x यहाँ पर, b कितना है यहाँ y, यानी एक्स वाई होना चाहिए, यानी माइनस एक्स वाई यहाँ पर प्रेजेंट है, चलो ये भी सूट कर गया। उसके बाद माइनस बी सी होना चाहिए, b और c ये है, b क्या इतना y, c कितना है टू जेड, यानी टू वाई जेड होना चाहिए। यहां देखो two y z with minus sign, मतलब ये भी हमारा क्या है, सूट कर गया हमारे आइडेंटिटी के जो एक्सप्रेशन है उस पर। उसके बाद सी ए है ना, सी ए कितना हो जाएगा टू एक्स जेड या फिर टू जेड एक्स, कुछ भी होना चाहिए विद माइनस साइन यहां पर फॉर्मूले में था, माइनस है टू जेड एक्स है, मतलब ये सारा एक्सप्रेशन जो है वो किस आइडेंटिटी को सूट कर रहा है, वो सूट कर रहा है यहां पर x cube plus y cube plus z cube minus, ध्यान से है ना, x cube plus y cube plus z cube. Z के जगह यहाँ कितना लिखा है, यहाँ पे खाली z नहीं लिखेंगे, यहाँ z कितना लिखा हुआ है, टू जेड, तो मतलब यहाँ क्या करेंगे, टू करेंगे, टू जेड का अब होल क्यूब करेंगे। समझ में आ गई बात? अगर यहाँ z लिखा रहता तो डायरेक्टली z लिखते, लेकिन यहाँ पे z की जगह टू जेड है, इसीलिए क्या कर लिया हमने, टू जेड का होल क्यूब कर लिया, minus three x as it is लिख दिया, into y as it is लिख दिया, इंटू z, z की जगह कितना है, टू जेड, तो यहां पर क्या लिखेंगे, टू जेड। अब ध्यान दो, एक्स क्यूब का क्यूब कितना हो गया, एक्स क्यूब ही हो गया, प्लस वाई क्यूब का कितना हो गया, वाई क्यूब ही हो गया, टू जेड का होल क्यूब, टू जेड का होल क्यूब कितना हो जाएगा, टू का क्यूब होता है एट, जेड का क्यूब कितना हो गया, जेड क्यूब, माइनस <clears throat> ध्यान दो थ्री इंटू टू कितना हो गया, six, x into y into z कितना हो जाएगा, एक्स वाई जेड। हमें यही तो करना था, अगर हम मैनुअली मल्टीप्लाई करते तो पूरा पेज भर जाता करने में, है ना, टाइम भी वेस्ट होता। लेकिन जैसे ही हमने आइडेंटिटी इस पर अप्लाई किया, ये जो गिवन एक्सप्रेशन है हमारा क्या हो गया, क्वेश्चन तुरंत ही सॉल्व हो गया, है ना। तो क्या है, आइडेंटिटीज तो हमने पढ़ा है, अगर आपने ध्यान से पढ़ा होगा और मैंने जैसे डिराइव किया, अगर आपने उसको डेरिवेशन को देखा होगा ध्यान से, और मैं जो क्वेश्चंस करवा रहा हूँ अगर उसे आप ध्यान से देखोगे तो आपका एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो आपसे सॉल्व नहीं होगा। हाँ, भले ही क्वेश्चन किसी भी पैटर्न में लिखा हो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर आप सही से समझेंगे तो आपका एक एक क्वेश्चन बनेगा। ठीक है, चलिए अब आगे चलते हैं। ये क्वेश्चन जो हमें प्रोडक्ट करना था इन दोनों का, हमारा कितना निकल कर आ गया, x cube plus y cube plus eight z cube minus six x y z. हमारा यही क्या है, आंसर हो गया। हमने जो फॉर्मूला था a cube plus b cube plus c cube minus three a b c, इस एक्सप्रेशन पर क्या कर लिया, अप्लाई कर लिया। होप सो आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलिए अब आगे देखते हैं। अब हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो क्या है, if x square plus one by x square equal to seven, then find the value of x cube plus one by x cube. अच्छा ठीक है, चलो हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, x cube plus one by x cube की। अच्छा, लेकिन यहां पर हमारे पास गिवन क्या है, x square plus one by x square equal to seven. अब ध्यान से सुनो मेरी बात, हमें निकालना है x cube plus one by x cube की वैल्यू। अगर हम a cube plus one by b cube का फॉर्मूला लगाएं, समझो बात, ए क्यूब प्लस इस वन बाय एक्स का होल क्यूब है ना, मतलब a cube plus b cube का फॉर्मूला लगाएं तो फॉर्मूला कितना होता है, ध्यान से सुनो, फॉर्मूला होता है a plus b bracket a square plus b square minus a b, यही होता है ना हमारे पास फॉर्मूला। चलो, और एक तरीका क्या है a cube plus b cube को निकालने के लिए, दूसरा वो तरीका है, दूसरा तरीका क्या है अपने पास, दूसरा तरीका है ए प्लस बी का होल क्यूब का, इसका फॉर्मूला कितना होता है, a cube plus b cube plus three A B bracket A plus B. अब क्या करेंगे, इसको निकालने के लिए, इसको निकालने के लिए करेंगे क्या, इस टर्म को एक तरफ रखेंगे और ये जो टर्म है उसको इस तरफ ले जाकर इस ए प्लस बी के होल क्यूब से माइनस करेंगे तो A cube plus B cube आ जाएगा। अब आप दोनों में से कोई भी मेथड अप्लाई करके इसका आंसर निकाल सकते हो, ये आप पर है कि आप कैसे निकालोगे, है ना। चलो, लेकिन आपको जो मैं यहाँ पर मेथड बताऊंगा इस मेथड से बताऊंगा, ए प्लस बी का whole cube equal to A cube plus B cube plus three A B bracket A plus B, है ना। आप इस मेथड से खुद सॉल्व कर कर देखना कि क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा और कितना लेंथ दी जाता है, है ना। चलो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की अब कोशिश करते हैं। अब क्या है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जो हमें ये एक्सप्रेशन दिया हुआ है x square plus one by x square equal to seven, ये एक्सप्रेशन हमें चाहिए। ये एक्सप्रेशन हमें मिलेगा कैसे? ऑलरेडी मैंने आपको इससे पहले वाले लेक्चर में इसको इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करना बताया है। तो हमें जो ये एक्सप्रेशन मिलेगा वो मिलेगा हमें x plus one by x का होल स्क्वायर करने से। क्या मिलेगा? X plus one by x का होल स्क्वायर करने से। कैसे मिलेगा अब देखते हैं। A plus B का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा, a का स्क्वायर मतलब यहाँ x है, लिख दिया हमने x square plus b का होल स्क्वायर, यहाँ पे b क्या है वन बाई एक्स, क्या लिखेंगे हम वन बाई एक्स का होल स्क्वायर, है ना, प्लस टू इंटू ए, ए कितना है यहाँ पर x, लिख दिया x plus b into b, b कितना है हमारे पास वन बाई एक्स, क्या लिख देंगे हम वन बाई एक्स। अब ध्यान दो क्या करना है, x square plus one by x square, value कितनी गिवन है हमारे पास सेवन, यहां पर क्या करो एज it is substitute मारो इसकी जगह, सिर्फ इसकी जगह, है ना, क्योंकि इसका ही वैल्यू अपने पास सेवन गिवन है। होप सो आप समझ रहे होगे, है ना। उसके बाद ध्यान दो, न्यूमरेटर में x, denominator में x, दोनों सेम सेम, तो क्या होगा x x cancel out हो जाएगा। कितना बच गया यहाँ पर सिर्फ प्लस टू, तो क्या करेंगे सेवन से प्लस टू कर देंगे, तो इसकी वैल्यू कितनी हो गई नाइन हो गई। मतलब अब ध्यान दो x plus one by x का होल स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो गई अपने पास, वैल्यू हो गई मेरे पास नाइन, है ना। अब क्या करेंगे, जब हमारे पास x plus one by x का होल स्क्वायर का वैल्यू नाइन हो गया, तो अब ध्यान दो इस स्क्वायर को अगर हम उस तरफ भेजें तो ये स्क्वायर क्या बन जाएगा, इसके ऊपर का अंडर रूट। तो हम क्या करेंगे x plus one by x को ऐसे लिख लेंगे और इस स्क्वायर को उधर भेजकर अंडर रूट नाइन कर लेंगे। तो अंडर रूट नाइन की वैल्यू कितनी होती है, अंडर रूट नाइन की वैल्यू होती है थ्री। मतलब x plus one by x की वैल्यू हमने कितनी निकाल ली, थ्री निकाल ली। और अपने को वैल्यू क्या चाहिए, x cube plus one by x cube. अब ध्यान दो a plus B बराबर समथिंग आ गया है और अपने को चाहिए a cube plus b cube का वैल्यू, है ना, क्योंकि a हमने मान लिया यहाँ पर एक्स क्यूब है प्लस क्या है वन बाय एक्स क्यूब क्या है यहाँ पे b की जगह है ना, b cube की जगह। चलो यहाँ पर a plus B की वैल्यू जब थ्री आ गई है तो हम क्या करेंगे, दोनों ही साइड क्या कर देंगे, क्यूब कर देंगे, है ना। अगर हम यहाँ पर क्यूब करते हैं, अब ध्यान दो, वापस से पिछले लेक्चर में बताया था, वापस से यहाँ पर क्यूब के लिए बता रहा हूँ। स्क्वायर रूट के लिए अगर टू लिखा हो तो भी ठीक, नहीं और यहाँ अगर लिख दिया तो भी ठीक, इसका वैल्यू जो होता है वन बाई टू होता है, ठीक है। यहाँ पर अगर स्क्वायर रूट की तरह साइन बना हुआ और उसके यहाँ पे थ्री लिख दिया तो इसका वैल्यू हो जाएगा वन बाई थ्री। इसी तरह क्या है, बढ़ता जाएगा। It means अगर यहाँ पर ये रूट का साइन है और इसके यहाँ पर नंबर की जगह एन लिखा है तो ये वैल्यू हो जाएगा one by N. Hope so आपको ये बातें समझ में आ गई होगी। तो सेम कॉन्सेप्ट यहाँ, अगर इस क्यूब को अगर मैं उधर भेजूं तो इस यहाँ पर क्या हो जाएगा, थ्री का पावर थ्री है और इसके ऊपर ये क्या है, क्यूब जाके उधर क्यूब रूट बन जाएगा। क्यूब रूट की वैल्यू कितनी होती है, इंटू वन बाई थ्री। इस थ्री से ये थ्री कैंसिल हो जाएगा, वापस से यहाँ थ्री ही बच जाएगा, यानी हमारा जो पहले का ओरिजिनल एक्सप्रेशन है वो एज it is same ही रह जाएगा, उसमें कोई चेंज नहीं आएगा अगर हम दोनों साइड क्या करेंगे, क्यूब कर देंगे। होप सो आपको इतनी बातें समझ में आ गई होगी। चलिए अब आगे देखते हैं इसको सॉल्व कैसे करना है। अब हमें यहाँ करना कुछ भी नहीं है, हमें खाली क्या करना है, आइडेंटिटी लगाना है। अगर x को मैं a बोलूं और वन बाई एक्स को b बोलूं तो मतलब a plus B का होल क्यूब का फॉर्मूला। यहाँ पर क्या करना है, x plus one by x के टर्म में अप्लाई कर देना है और यहाँ पर थ्री का क्यूब कर देना है आर एच एस के साइड। चलिए अप्लाई कर लेते हैं। x का क्यूब, x का क्यूब लिख लिया, प्लस वन बाई एक्स का होल क्यूब, वन का क्यूब वन ही रह जाएगा, x का क्यूब एक्स क्यूब हो गया। चलिए प्लस थ्री, यहाँ a की जगह कितना लिखा है x, तो हमने क्या किया, यहाँ x लिख लिया। B की जगह कितना लिखा है वन बाई एक्स, तो यहाँ हमने वन बाई एक्स लिख लिया। ब्रैकेट कितना होता था a plus B, a कितना है यहाँ x, b कितना है यहाँ पर one by x. Hope so आपको ये बातें समझ में आ गई होगी कि a plus B का होल क्यूब हमने तोड़ लिया है, है ना। चलिए यहाँ पर थ्री का क्यूब था, थ्री का क्यूब कितना होता है ट्वेंटी सेवन। अब ध्यान से वापस से यहाँ न्यूमरेटर में x, denominator में x, दोनों सेम सेम, तो ये क्या होगा, कैंसिल आउट हो गया। अब देखिए हमें वैल्यू चाहिए x cube plus one by x cube की वैल्यू चाहिए, है ना, यही यहाँ पर लिखा है ना, इसकी वैल्यू चाहिए। तो हम क्या करेंगे, इसको एक तरफ रख लेंगे और बाकी सबको आर एच एस के तरफ भेज देंगे। चलिए तो हम क्या करते हैं, x cube plus one by x cube कर लिया हमने, इतना कर लिया। अब ध्यान से देखो, यहाँ ये पूरा एक्सप्रेशन पॉजिटिव में है, आर एच एस की तरफ जाएगा नेगेटिव हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, यहाँ से हटा लो इसको, इक्वल टू ट्वेंटी सेवन। अब जो बोल रहा हूँ ध्यान से सुनो, ये पूरा एक्सप्रेशन पॉजिटिव था तो अब इधर जाके कितना हो जाएगा नेगेटिव। अब ध्यान से, यहाँ थ्री लिखा था, एज it is three लिख दिया, ये पूरा टर्म कैंसिल होके वन बच गया।
वन हो गया। यहाँ पर x plus one by x लिखा है, इसकी वैल्यू तो हमें निकाल ली है ना, कितनी निकाली है, x plus one by x की वैल्यू हमने थ्री निकाला था, उसके बाद ही हमने ना इस एक्सप्रेशन का क्यूब किया था। तो यानी x plus one by x की वैल्यू कितनी है, थ्री। तो हम क्या करेंगे, इसकी जगह क्या पुट कर लेंगे, थ्री पुट कर लेंगे। तो अब ध्यान दो, यहाँ कितना हो गया, ट्वेंटी सेवन माइनस नाइन है ना, three into three nine, twenty seven में से नाइन जाएगा कितना बचेगा बोलो, ट्वेंटी सेवन में से नाइन जाएगा, सेवनटीन में से नाइन गया एट, यहाँ बच गया वन, मतलब एटीन। यानी x cube plus one by x cube का वैल्यू कितना आ गया, एटीन आ गया। और यही हमारा क्या है, रिक्वायर्ड आंसर हो गया है ना, क्योंकि हमसे पूछा यही था x cube plus one by x cube की वैल्यू बताओ, तो हमने कितना निकाल लिया, एटीन। होप सो आपको ये बात समझ आ गई होगी। चलिए आगे देखते हैं। अब हमारे पास जो अगला क्वेश्चन है वो क्या है, if a plus b equal to ten and a square plus b square equal to fifty eight, then find the value of a cube plus b cube. ये ऑलमोस्ट सिमिलर है पिछले वाले क्वेश्चन की तरह। अगर आपने उस क्वेश्चन को सही से समझा होगा तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। चलिए क्वेश्चन सॉल्व कर कर देखते हैं कि क्वेश्चन सॉल्व होगा कैसे। यहां पर लिखा है a plus B के बराबर टेन और यहां पर लिखा है a square plus b square equal to fifty eight. अब ध्यान से, a square plus b square हमें मिलेगा कैसे, ये हमें मिलेगा तब जब हम a plus B का होल स्क्वायर करेंगे। अगर हम a plus B का होल स्क्वायर करेंगे तो हमें दोनों साइड स्क्वायर करना होगा। It means यहां पर हम क्या करेंगे, a plus B का होल स्क्वायर इक्वल टू टेन का होल स्क्वायर है ना। और ऐसा करने पर इस गिवन एक्सप्रेशन पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पहले भी मैंने समझा दिया है कैसे और क्यों। चलिए अब क्या करेंगे, a plus B का होल स्क्वायर को क्या करेंगे हम ओपन करते हैं, कितना हो जाएगा, a square plus b square plus two a b equal to hundred. Hope so आप इतनी बात समझ गए होंगे। उसके बाद हमारे पास क्वेश्चन में a square plus b square की वैल्यू दे रखी है, कितनी दे रखी है a square plus b square की value, a square plus b square की जो वैल्यू दे रखी है हमें वो दे रखी है क्या, फिफ्टी एट। तो हम क्या करेंगे, यहाँ जो a square plus b square है इसकी जगह हम क्या करेंगे, इसकी जगह हम रख लेंगे फिफ्टी एट। जैसे यहाँ फिफ्टी एट रखा एज it is यहाँ पर टू ए बी लिख लेंगे इक्वल टू हंड्रेड कर लेंगे, है ना। अब ध्यान दो यहाँ पर ए बी है और यहाँ पर कुछ भी नहीं है, मतलब यहाँ पर जो ये टर्म है ये फ्री है। तो हम क्या करते हैं, ये जो टर्म फ्री है उसको हम उस तरफ ले आते हैं आर एच एस में और इस ए बी वाले टर्म को एक तरफ कर लेते हैं। तो क्या हो जाएगा, two a b equal to hundred, है ना, कितना हो गया अपना हंड्रेड माइनस ये टर्म जब पॉजिटिव था, ये टर्म क्या होगा, उस तरफ जाएगा। जैसे ही ये टर्म उस तरफ जाएगा तो कितना हो जाएगा, ये टर्म उस तरफ जाते ही क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। तो क्या हो गया, माइनस फिफ्टी एट, है ना, इतना हो गया। अब देखो हंड्रेड में से फिफ्टी एट जाएगा, कैसे माइनस करें, इस फिफ्टी एट को डायरेक्टली राउंड ऑफ करके सिक्सटी बनाओ। हंड्रेड में से सिक्सटी गया कितना, फोर्टी। हमने दो एक्स्ट्रा जोड़ा था इसमें सिक्सटी बनाने के लिए, तो दो और ऐड कर दो, कितना बच गया हमारे पास, फोर्टी टू, है ना। होप सो आप समझ गए अगर ऐसे भी नॉर्मली माइनस करके देख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। कितना हो गया, टू ए बी। अब देखो ए बी की वैल्यू निकालने के लिए इस टू को क्या करना होगा, इससे डिवाइड करना होगा, तो कितना हो जाएगा, A B equal to forty two divided by two, और टू से ये कितने बारी में कैंसिल हो जाएगा, टू, और ये टू हो जाएगा वन बार में, कितना हो गया, ट्वेंटी वन। चलो यहाँ पर हमने ए बी की वैल्यू कितनी निकाली, ट्वेंटी वन। अब ध्यान दो, अब हमें निकालना है A cube plus B cube की वैल्यू, ये कैसे आएगा, अब ध्यान से समझते हैं और देखते हैं कि क्वेश्चन सॉल्व आगे कैसे होगा। अब यहाँ पर हमें निकालना है A cube plus B cube का वैल्यू, मतलब A cube plus B cube का फॉर्मूला क्या होता है, A cube plus B cube का फॉर्मूला क्या होता है अपना, बोलो, A plus B bracket A square minus A B plus B square. Hope so इतनी बातें आपको क्लियर होंगी। अब ध्यान से क्वेश्चन को देखो, है ना, कुछ भी नहीं करना है, सिंपली सबका वैल्यू निकला हुआ है हमारे पास। अब डायरेक्टली हमें सब्सटीट्यूट करना है यहाँ जो हमने लिखा है ये फॉर्मूला। ए प्लस बी कितना गिवन है, टेन, उठाकर रख दिया यहाँ पर, कितना, टेन इंटू, ध्यान से A square plus B square, A square plus B square की वैल्यू कितनी दे रखी है, फिफ्टी एट। हमने क्या कर लिया, फिफ्टी एट रख लिया, ए स्क्वायर यहाँ है प्लस बी स्क्वायर यहाँ है, इन दोनों की जगह मिलाकर क्या रख लिया, fifty eight minus A B minus A B की वैल्यू हमने कितनी कैलकुलेट कर ली है, ट्वेंटी वन, यहाँ पर रख दिया हमने ट्वेंटी वन। अब क्या है, कुछ भी नहीं करना है, सिंपल हो गया, टेन इंटू फिफ्टी एट में से ट्वेंटी वन जाएगा, एट में से वन गया सेवन, फाइव में से टू गया थ्री, यानी thirty seven into ten how much, three seventy. कितना सिंपल था ये क्वेश्चन, ये सोचो, है ना, कुछ भी नहीं करना था, सिंपली खाली क्या है, हमें वैल्यू निकालना था ए बी का और directly A cube plus B cube का फॉर्मूला लगाकर वैल्यू सब्सटीट्यूट करने देना था। होप सो आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आज के इस सेशन में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, लाइक करें वीडियो को, शेयर करें फ्रेंड्स को। तब तक के लिए thank you, have a nice day.